हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, हेल्दी हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा वाला पॉजिटिव है। एंड अगर आपको दिख रही है पेयर बटरफ्लाइज यानी जोड़े में तितलियाँ, तो उसका मीनिंग क्या होता है आज जानेंगे इसी के बारे में। डिटेल वीडियो होने वाला है, बहुत लंबा वीडियो नहीं होने वाला है, इसलिए लास्ट तक बने रहिएगा। एंड चैनल पे नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करके इस परिवार का प्यारा सा हिस्सा बन जाइएगा एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले एंड आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा पाएँ। तो शुरू करते हैं पहला मीनिंग। अगर आपको जोड़े में तितलियां दिख रही हैं तो उसका फर्स्ट मीनिंग यही होता है कि यूनिवर्स आपको गाइड कर रहे हैं कि आप किसी भी टॉक्सिक रिलेशनशिप में फंसे हुए थे, बहुत दिनों से चाह के भी नहीं निकल पा रहे थे, या फिर सपोज आपकी शादी हो गई है उस टॉक्सिक इंसान से तो आप चाह के भी दूर नहीं हो सकते हैं। अगर ऐसे कंडीशन में आप फंसे हुए हैं then आपको पेयर butterfly नज़र आती हैं, बार बार इनकाउंटर हो रही हैं, तो आपके लिए साफ-साफ यही मैसेज है कि आपके रिश्ते में बहुत सारी पॉजिटिविटी आने वाली है, बहुत सारा गुडनेस आने वाला है। तो आपको खुश होने की ज़रूरत है। किसी भी कंडीशन में आप फंसे हुए हैं, किसी भी तरह का टॉक्सिक रिलेशनशिप है तो उसमें बहुत सारे चेंजमेंट आने वाले हैं एंड आपका रिश्ता सुधरने वाला है। तो खुश हो जाइए, हैप्पी हो जाइए। बहुत जल्द आपकी लाइफ में बहुत ही सारी पॉजिटिविटी आ रही है, क्योंकि ये यूनिवर्स ने तय किया है, इसे कोई भी टाल नहीं सकता। बस जब भी आपको बटरफ्लाइज दिखती हैं दो दो एक ही साथ, तो शुक्रिया अदा करना मत भूलिएगा। जैसे ही दिखे तो thank you, thank you, thank you universe ज़रूर से बोलिएगा। अगर आप कोई विश मैनिफेस्ट कर रहे थे बहुत दिनों से, आपको लग रहा था कि पूरी नहीं हो रही है आपकी विश, तो आपके लिए ये बहुत ही स्पेसिफिक साइन है कि आपकी विश बहुत जल्दी पूरी होने वाली है। एंड आपकी लाइफ में बहुत सारे गुड लक, अबेंडेंस, खुशियाँ, प्रॉस्पेरिटी, हर कुछ आने वाला है, वो भी बहुत फास्ट। तो बहुत ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत है। इसका तीसरा मीनिंग, अगर आप सिंगल हैं, शादीशुदा हैं या फिर डिवोर्सी हैं, तो आपकी लाइफ में बहुत फास्ट न्यू लव आने वाला है, बहुत फास्ट आने वाला है। बहुत खुश होने की ज़रूरत है। अगर आप सिंगल हैं, मैरिज मैनिफेस्ट कर रहे थे तो बहुत जल्दी से आपकी मैरिज मैनिफेस्ट होने वाली है। एंड वो जो पर्सन होगा वो डिवाइन गाइडेड होगा, मतलब ईश्वर ने चुना है उसे आपके लिए। अगर आप डिवोर्सी हैं तो आपकी लाइफ में बहुत फास्ट न्यू लव आने वाला है। एंड अगर आप उन लोगों में से हैं जिसे सिर्फ रिलेशनशिप अट्रैक्ट करना है, तो आपके लिए भी एक नया पार्टनर, नया पर्सन आ रहा है। अगर आप फ्रेंडशिप चाहते हैं या फिर किसी भी तरह का रिश्ता अट्रैक्ट करना चाहते हैं, बहुत दिनों से नहीं हो पा रहा था, तो जब आपको जोड़े में तितलियाँ दिखती हैं तो आपकी कोई भी विश हो बहुत जल्दी मैनिफेस्ट होने वाली होती हैं। आपको बस रिसीविंग मूड में रहना है कि ईश्वर की तरफ से आपके पास जो भी चीज़ें आ रही हैं आप उसके लिए तैयार हैं। अगर आपका करियर बहुत दिनों से रुका हुआ था, कोई चेंजमेंट नहीं था और आप चाह रहे थे कि कोई चेंज हो, आपके मनी का फ्लो बढ़ जाए या फिर आपको आपके ड्रीम जॉब मिल जाए, जो भी चीज़ें आप चाह रहे थे बहुत दिनों से और पॉसिबिलिटी थी बट नहीं मिल पा रही थी, तो इस टाइम पे जब आपको पेयर में बटरफ्लाइज नज़र आ रही हैं तो आपको ज़रूर से मिलेंगी। बस आपको करना होगा एक काम, चाहे आप जो भी चाहते हों, जैसी भी विश हो आपकी मिलने वाली है, ये सही है, लेकिन उसके लिए आपको अपने माइंड में, अपने मन में हर जगह जगह बनानी होगी। समझ रहे हैं? मतलब आप अंदर से अगर उस चीज़ के लिए जगह नहीं बनाएंगे तो वो चीज़ कहाँ से आएगी? आप घर में कोई नया सामान लाते हैं तो उसके लिए जगह बनाते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही दिमाग में, मन में आपको जगह बनानी होती है, तभी नई चीज़ों को आप अट्रैक्ट कर पाते हैं एंड रिसीव कर पाते हैं। अगर आप निगेटिविटी को ज़्यादा मैनिफेस्ट करते हैं तो आपको क्या करना है, जैसे ही कुछ गलत बात दिमाग में आए तुरंत से, मतलब कुछ सेकंड तक उस थॉट पे रहिए, उसके बाद तुरंत से अच्छी चीज़ें सोचिए। जब भी आपको गंदा थॉट याद आए ना, आप सोचो कि नहीं ये मेरे लिए नहीं है, मेरे लिए ये है, और जो आपको चाहिए वो सोचो। एंड 21 दिनों में आप चेंज देख पाओगे कि जो चाहते थे आप वो सारी चीज़ें धीरे धीरे करके आपकी लाइफ में आते जा रही हैं। आई होप कि मेरी बात, मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, समझ में आया होगा जो भी मैंने बताया। अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए एंड आप बहुत सारी नॉलेज गेन कर पाएँ। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप खुद से बहुत सारा प्यार कीजिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए और सबसे ब्लेसिंग लेते रहिए। Bye bye and take care. Thanks for watching guys.